Assalamualaikum to our channel the learn and earn तो start करते हैं आज की वीडियो को आज की वीडियो है हमारी WordPress को install कैसे करना है और उसको use कैसे करना है तो चलते हैं अपने browser में और हमने browser खोल लिया और आप उपन कहले हैं यूटूब पर जाते हैं पहले अपने channel को तो देख लेते हैं कि हमारा चैनल कैसा है और कब लोग वा वाइफाय कोनेक्ट हो चुका है इसको मैं refresh कर देता हूं तो हमारा खुल चुक है यूटूब यूटूब अपन हो चुक है तो मैं अपनी चैनल पे जाता हूं सबसे पहले आपको दिखा देता हूं कि Wordpress की सारी वीडियो कहाँ आपको मेलेंगी तो मैंने नई प्लेडिस्ट बना दिया यह प्लेडिस्ट पर आपने यह यह पर डिफन प्लेडिस्ट बनेंगी हैं इसके पाद आपने वीडियो अपलोड की विया हो जाकर देख सकते हैं और बाकी तो इसके लिए आपको पैसे देने पड़ते हैं, लेकिन अगर आप अपने लैप्टाप पे offline काम कर की वेबसेट बना सकते हैं तो इसको आपका time भी बच जता है और आपका internet भी बच जाता है और आपके पैसे भी बच जता है तो आप offline बना कि अपने clients को बह सकते हैं, तो सब आपने डाउनलोड पर जाना है, डाउनलोड पर जाने के बाद डाउनलोड पर क्लिक हो चुकी है और यहाँ पर यह वरियंज हैं विंडोस के लिए और यह लीनिक्स के लिए और यह साफडर आईफून या ओएक्स के लिए और सब्रेटिंग सिस्टम के लिए है तो यहां पर में गार्या यूस करता हूं तो आपでも सबसे लिचेए इसब से इस हो directly at this हुशे सब्सेर सेवं सीरा में लास्ट पर चाह तो आपने यहां पे देखांए है और स Vermittबाट फोर फार कि पीह पी लिवल यगाई इसको आपने γैई नाउंट करने के बाद आप इसके OS kita करने के बाद आपको ऊप को कुछ इस तरह आप यहाँ पर आएंगे तो आपको इस तरह का मिलेगा तो यह आपको अपने मैंने ये फ्ल six लाया वाद है तो ये इस तरह ओपन होगा आपने इनों को पहले वाले को स्टार्ड कर लेना है आप तो start हो चुक का यह तो आमने के करना है wordpress लेना है तो wordpress download करने के लिए यह जाने wordpress.org इन यह लिखना है आपने और यहाँ पर यहाँ वर्डप्रेस की वेबसाइड पर आ जाएगे यहाँ गेट wordpress क्लिक करेंगे ओर यहाँ यहाँ इसको डाउल्ड करने गे डाउनलोड करने के बाद मैंने डाउनलोड कर लिया ये आपके सामने तो ये आपको इस तरह की फाइल में लेगी वर्डप्रेस की ये आपने इसको कर लेना है एक्स्ट्रक्ट कर लेना है इस पर राइड क्लिक करेंगे एक्स्ट्रक्ट करेंगे तो ये एक्स्ट्रक्ट हो ज आप यहां इस्टाल होता है, सी के अन्द यह आपने यह पर निया है, अगर आप छेंज ना करें लोकेशन, तो जाएम, folder आने के पाद आपने क्या करना है folder आए चुके आप आपने क्या करना है बलके folder को मैं दोबारा क्योंकि ये पुराना folder है और इसको मैं chain कर लेता हूँ तो ये आपके सामने 5%4 ये अभी यापे पेस्ट हो रहा है होने तो हमारा folder paste हो चुक है उसके बाद हमने क्या करना है XAM तो हमारा start हुए है मैं दोनों ये देख लिना है कि ये दौनों start हुए है start हुए है तो मैं उसके बाद कोई भी browser open कर लेता हूँ यहाँ पर आपने लिखना है localhost ये यह आपने लिखने है localhost और double slash डाल लेनी है इसका बाद आप यहाँ आ जाएंगे इसकी file पर offline होगे तब भी यह चलेगा internet की कोई जवरत नहीं है आप यहां पर PHP my admin पर click करेंगे PHP my admin पर click करने के बाद आपने यहां पर क्या करना है मैंने यह पहले बनाया हूँए quick ops gonna लेता हूंचे यह wordpress की मैंने पर लाइडदरा बनाए हाथ अब के वार्ड़इडर नांव दभाप person आपके लाइक पर लिखता हूं जैए तो मैं new के लिक करता हूँ यहांपे लिखता हम wordpress एंड इसको मैं कर देता हूं क्रियेट कर देता हूं तो यह वर्डप्रेस हमारा क्रियेट हो चुका है क्रियेट होने के बाद हम क्या करेंगे इसकी अब हमें जरूरत नहीं है तो हमें इसको क्रास कर देते हैं और यहां पर लेखते हैं localhost slash wordpress यह आपने लेक लेना है तो आप जो अभी wordpress को folder वहां पर रख है उसको इंस्टाल करेंगे तो यह मरे पास आ चुका है wordpress installation और यहां पर अपने language select कर लेना है और continue कर लेना यह इंग्लिस select है by default और यहां पर अपने shop का नाम लिख देना है तो मैं यहां पर एक देता हूँ shop e shop यह जो कुछ भी है आप यहां पर अपना email देने और यह रही मैंने अपना email दे दी है email देने के बाद आपने क्या करना है email मैंने घलत दी है तो यह ठीक होगा अपने setup ईंस्टाल पर क्लिक कर देने है इमेल इसलिए अगर आप भूल जाए तो यहां पर फॉर्गेट आपको मेल आजाएगी वहां से आपको इसको फॉर्गेट कर सकते हैं तो यह भी इंस्टाल हो रहा है और फ्यू मिनिट्स यह इंस्टाल हो जाएगा नमरी वेबसाइट का नाम हमने यह लिखिया साइट टाइटल अब आप अपने इसको लाग इन कर लेना है या या यूजर आम पास्वर या इमेल भी दे सकते हैं तो लाग इन कर लेना है अगर वर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्डवर्ड तो आफ चेंच और यहां पर यह थीम पर क्लिक करेंगे और यहां पर यहता हुआपस पर प्लोड़ करेंगे तो Sonad Bibla पुरि पोस्ट शो हो जाएगी निदि आप ये अगर आप अगर आपने Thheamz और यहां पर देख लिए तो तो आर्लाइन अविल्म है, इस टाइम आपके पास इंटरनेट आन होना चाहिए, एड़नु पर क्लिक करेंगे, तो आपके पास यहां पर और थीम्स अवेलेबल हैं, जो भी आप चाहें, थौसंड आप थीम्स हैं, 15 फीचर्ड थीम्स हैं, यहां पर पापुलर के अंदर आपके सामने तो यहां पर भी 3894 हैं, और लेटेस्ट के अंदर जो भी नहीं आई हैं, वो कितनी है, 7000 से जादा हैं, और फेवरेट 45 होगी, तो यह हो गया, अगर हम थीम्स अड़ करने तो यहां से अड़ करेंगे, उसके बाद आगर थीम्स के अंदर चाहिने आपके सामने और अपने प्लागंिन अगर आपने डाउनलोड की हैं, तो भी यहां पर अप्लोड पर क्लिक कर कई यहां से अपके PC में पड़ी हैं तो इसको अप्लोड कर सकते हैं, और उसके बाद यहां पर आगर आपके वेबसाइट पे कितने यूजर्स हैं वो आप यहा रहा है इडियो करण आदिनस्रेटर वह आप यहां से चेंचान्स क खग्या है आप पोस्ट पे जाए और अगर आपने न्यू पोस्ट होई भी है तो आप कैसे करेंगे अगर पहले ही तो बहुझ होती है आप पेजसिंचेंधS नहीं होते तो मैं पेजस को नहीं आइड करता है फिर भी आपने आड़ करना है तो add new पे klik करते हैं आप post media पहले बिता देते हैं को media की अंदर किया होता है? images वगेरा आप upload करते हैं और इसके अंदर post वगेरा की अंदर use करते हैं add new पे klik करेंगे तो यहां से upload वीडियो वगरा जो कुछ भी आपने यहां से अप्लॉड करनाँ हो अप्लॉड कर सकता है तो मैं पहले ये अप्लॉड कर लेता हूं यह इमिज मैंने अप्लोड कर द presenters अधिया और यह अपलोड हो चुकी है. पड़ी रहएगी. अगर मैंने किसी जगह यूस करने हो तो इसको यूस कर लूँगा. तो मैं new post create करते हूँ सबसे पहले. और यहां पर मैं आपको वैसे trial दे रहा हूँ. यहां पर मैं लिख देता हूँ learn & earn लिके लेता हूँ e-capital online तो मैं यहाँ पर यही copy करके नीचे paste कर लेता हूँ और text मेरे पास अभी है नहीं तो मैं इसे को यूज कर लेता हूँ और नीचे मैं चाता हूँ के जो अभी मैंने image upload किया है उसको use कर लो हूँ मैं directly यह media library है तो यहाँ पर अगर आपको यह और upload करना चाते हैं नहीं हो तो यहाँ से select कर सकते हैं तो simple सा option है और यह media library वाली मैं use करना चाता हूँ तो मैं इसको select कर लेता हूँ यहाँ पर किप्शन दे सकते हैं यह किसके बारे मैं इसको पिक्चर को link भी कर सकते हैं तो फिलाल के लिए मैं demo कर रहा हूँ तो learn बलकि मैंने copy किया वादा तो मैं उसको paste कर देता हूँ यह हो गया और इसके बाद भी मैं यहाँ पर कुछ text add कर देता हूँ ताके यह थोड़ा अच्छा लगे और advance मैं यह क्या कुछ भी है अडिजनल कलर वगर आप चैन कर सकते हैं इस text का तो मैं इसको white रखता हूँ white नहीं black इसको publish करता हूँ publish तो यह publish मारी पोस्ट अभी देखीगा friend line यहाँ पर आगे होगी अभी तक यहाँ नहीं आई हाँ home पे नहीं है home पे जाएंगे तो अताब आएगी क्योंकि यह आ चुकिए अमरी पोस्ट जो भी हमने किया alert नरान वाली इसके अंदर यह लिखाव है तो अभी यह पोस्ट लोड़ और यह कुछ इस तरह नजर आ रही है अभी पासे में जो नीचे टेक्स्ट और यह related पोस्ट जो हमने पहली की थी वह उसके अंदर आगी है जो related पोस्ट जो पहली पोस्ट यहां पर आप comment भी कर सकते हैं और यह होगा यह अली ने upload किया है जो मैं हूँ और comments 0 है और अभी date 10 है तो 10 को upload ही है तो मेरी date खराब है य नहीं हुई भी तो यह सही होगा उसके बाद आपने क्या करना है अगर आप इस यहां से इस चीज से आप चाहते हैं कि मेरे पास यह link है और मैं इसके admin panel पर जाना जाता हूं जैसे यहां पर post और आड़ करना चाहता हूं तो यहां पर यह आप लिखेंगे WP admin जो भी मैंने इसको नहीं बता होगा तो आज की वीडियो में सरफ नहीं था मिलते है नेक्स वीडियो में लाइक शेयर और सब्क्राइब करना मात भूलिएगा अपने दोस्तों कुछ शेयर करें क्योंकि मैं पूरी सीरीज लेकर आने माला वर्डप्रेस की नेक्स वीडियो जोगी नहीं शाफिंग वेबसेट वर्डप्रेस पेकर सब्सक्राइब बहुत एजी है आपको कोई कोडिंग नहीं करने परती सब कुछ आप दो पास अवेले बला है इसको यूज़ करके आपने सब कुछ करना होता है तो मिलते है नेक्स वीडियो में अभी के लिए अलाहाफूस वूग्स पास जोड़ है नहीं दोचे सब